तो बचो आज हम चैप्र नमबर फ़स्ट सेट्स यह हमारा क्लास 11 यह प्रिविस लेक्टर में जो हमारी उसमें सिर्फ हम 1D तग अपलोड किया था अब जो हमारी न्यूबुक है उसमें हमारी उसके कुस्टेंस हम डिसकस करेंगे हैं आप हम देखिगे एक्रसाइज 1E कर सकते हैं तो आजम करेंगे इसमें इसमें कोश्य नमबर फ़स्ट इसमें क्या रहा है कि इसमें इंट्रसेक्शन भी इफ एक की वैल्ली गिवन किया में मैं इलिए से ब्लेला किये बंदू किया है में इसमें किभण करना थे बंर मनड़ी आगकर नहीं कि पर इंट्रसेक्शन न दून गैनिbt उन तो यह हो गया हमारा 1st and 2nd में क्या हो जाएगा हमारे इंट्रसेक्शन भी अब यह हो गया हमारा 1 & 3 आप देखिंगे इसमें क्या इसका सेकंड पार्ट सेकंड पार्ट भी सेम है कि बोल्ड है कि A-E-I-O-U और A-E-A-R-E में क्या इंट्रसेक्शन क्या हो गएंका तो इन दोनों का intersection simple नमारा क्या हो जाएगा इन दोनों का intersection होगा A को मना रहा है & E को मना है तो बस intersection तो आप simply find कर सकते हो इसमें करहें कि letters in the words nation and B है मारे पास T-R-A-I-N तो आप अगद आप देख रहे हो क्या कोपन है तो कि या nation में ती आयरा है येस ती आयरा है तो फी ले लेंगे color i दिए नर्स एंड लेंगे ul लाए इंडरेक्षिन भी तेमएजटिटीड आप कोचिन नूमँडर तो खर सकते हो इस मैं क्या रहा है एक्स भीलों चुमना सिर्पल ऑप ट्री सीग घ्यार लाएं जुआ से हुआ अंगा झैड़ पराइट एक्स फोल मस नेचलन ना एक्सिद पर लौत व्सटी है एक्स उल यह बोल रहा है कि X belongs natural number and X is less than 10 less than 10 natural number क्या होंगे हमारे 1 2 3 4 5 5 6 7 8 & 9 यह होंगे हमारे सिंपली अब अगर आप इसको इसका intersection करें तो भी कितना जागा नोनों का intersection 369 यह इसका intersection होगा 369 ओके यह इसका intersection होगा simple यह में simple question करने थे आपको अब हमारा कर इसका ही second part है वही second part में भी आप ऐसी कर सकते हो second वाले पार्ट है बोल रहा है कि यह क्या है हमारे पास a is such the text belongs natural number and X is greater than one and less than equals to six one से बड़ा means two three four five and is six okay two three four five five and six the camera once a bird I am a six okay for that or be me क्या होगा हमारा कि भी में सिक नेशन लंबर आपको क्या लेना है इक से गिरेटर एंट एंट से लेस्मिंट से एट नाइन ओनली यह होंगे अब अगर इसका intersection आपको चाहिए तो इन दोनों का इसक्सिन क्या हो जाएगा इंद नहीं क्या को मना रहा है सेवन एट नाइन इन दोन में कुछ भी वैल्यों निया रिए अगर सकते यह तो थर्ड वाले में क्या रहा है कि वन टू तू त्री और यहां पर बोल रहा है कि भी एकल्स टू फाइए इस इकल्स टू पाइए अगर इन दोनों का intersection करोगे तो यहां पर भी हमारा क्या आयता आई ही मिलेगा कि कुछ भी कॉमन नहीं है तो यहां पर भी मारा इसे सेम आप कर सकते हैं इसमें question number 3 में आपको कुछ सेट्स किवन कि हैं इभी सीटी find करना एंट्रेक्शन सी तो आप एंट्रेक्शन सी कर लो भी जो भी दोनों में कॉमन है वह आपको find करना 9 BMI pass BMI pass 10 11 and get 9 12 CMI pass 6 7 11 12 and 13 and DMI pass 5 12 13 and 15 okay यह हमारे पास हैं अगर तो आपको क्या find करना किजी भी value कोगर find करना खिवεί ए इंट्रेक्शन सी थाइन करना था उनद्वन दून में कॉमन दो आपीं इसेसेशन सी में क्या हमान अर्व इसां क्या कर सकते हैं और अगर अगर पार्ट देखने हैं को यह है भी शुझ में पर्टे गरो और फिर इसका उडिय请 कर दो किसके साथ a intersection वी शांद इसके लिए आप सबसे पहले क्या करो इन दोनों को find करो इंट्रेक्शं सी पाइन करो a intersection वी find करो और फिर इन दोनों का union कर लो तो यह हम पहले से ही fijn कर चुके है पहले से इसमें बोलाईगी फिन परेश्मेंट में अपको यह पाइंड अलग लग से करने तो अगर आप इसको ध्यान से देख़े तो भी इं्टरसेकशन सी क्या होगा घंटरसेकशन सी में कौन-कौन से आज यहींट नी process होगे ए pa देखो क्या को मनें इसमें एन को मनें नहीं है 11 यहां पर तो आ रहा है हमारा 11 12 कि एंड एंट्रसेक्शन एंट्रसेक्शन बी में क्या होगा हमारा देखो एंड बी इंट्रसेक्शन में टैन है नहीं है इलेवन है नहीं है 12 नहीं है कोई भी वेली को मन नहीं है तो इनका रहा है और अब इन दोनों का गराब यूणिन करोगे तो भाई यही हमारे elements होंगे इसमें सिर्फ 11 and 12 क्या होता है all elements common किसका मिन्स होता पर यूनिन बोल रहा है तो यही element दो दाएंगे यहीं का रहोगा सिंपा ऐसे ही आप इसमें पॉर प्रस्टेंज कर सकते हैं इस में इसको वैली साइग रहे लिका गरेंगे की एलेज़ जार ज्टेस का इकौल्टिता देंगे संपल है ऐसा है आप इसमें कुश्चन नमर नमबर कर सकते हैं पूर पाइब ने बस लिखखे है तो आप नेचलन नमबर ले लो वन पूर टू फोर नमबर के लिए लिए वन थिरी फाइफ प्रैम नमबर के लिए है, simple values लेनी है आपको, तो आप इसको simple solve कर दोगे, ओके, कि भी A में क्या लेना है, आपको natural numbers लेने है, one, two, three and four and so on, up to infinity, B में आपको क्या करना है, B में क्या रहा है, कि आपको क्या लेना है, even numbers लेना है, two, four, six, eight and so on, C में क्या लेना है आपको, C में लेना है लेना है, आपको क्या, X is old natural number, old natural number means one, three, five and so on, और D में क्या लेना है आपको prime numbers, prime numbers में हमारा one होता है, नहीं, तो two, three, five, seven, eleven, यह से भी क्या है, हमारे prime numbers है, अब अगर हम इसकी बात करें, कि इसमें हमें find करना है, जो भी इसमें बोला है कि अगर हम इंट्रेक्शन भी, अगर हम इंट्रेक्शन भी देख है, A और B में क्या को मना रहा है, सिर्फ, two, four, six, eight, means even number ही को मना रहा है, two, four, six, eight and so on, यह लिख सकते है, या फिर आप कहा सकते हो, set of even natural numbers, ओके, आप यह कहा सकते है, यह axis such that axis is even natural numbers, intersection B में, same as it is, आप इसके सभी part कर सकते हो, okay, अब D के साथ अगर कोई relation बोल रहा है कि जैसे B और D में क्या common है, तो B और D में सिर्फ common है हमारे पास two, अगर B और D intersection बोल रहा हो, तो only क्या common है two, तो यह हमारा only क्या होता है, हमारा single even, even prime number होता है, वरना सभी prime numbers क्या होता है, ओट इन दोर में क्या common है, two, तो स्टाइब से कर सकते हो, यह simple question है, अब जैसे question number six देखे क्या रहा है कि which of the falling pairs of sets are disjoint, इसमें से कौन disjoint यह बताना है आपको आपको, कैसे की one, two, three, four and x is such that x is a natural number and x is less than equals to six and greater than equals to four, तो एक तो हमारे पास set ही है, one, two, three, four, तो दूसरा जो set है, वो क्या कह रहा है, यह natural number four to six के बिटेए, इनको means four, five, six, अब आप देखों क्या इन दोनों में common है, इन दोनों में common है four, तो इसका means यह disjoint नहीं है, यह disjoint नहीं है, क्योंकि इनका, इसमें common value आ रही है, तो disjoint के इसको कहते है, जिसमें intersection क्या है, five means कुछ भी common नहीं है, जैसे आप इसमें देख लो, इसमें भी common आ रही है, तो यह भी नहीं है, थर्ड में देखो आप, क्या रहे कि X is an even integers and X is an old integers, तो यह है हमारा disjoint है, ओके, पॉर्थ वाले में, even or old में कोई भी common नहीं आएगा, X is a prime number and X is an even natural number, X is a prime number and even natural number में common आएगा, क्या two, जैसे prime number हमारे पास क्या है, two, three, five, seven, eleven and so on, लेकिन, अगरे क्या रहा है कि भी even natural numbers, तो यहाँ पर two, four, six, eight, तो यह एक prime number है, जो एक common है, इसलिए यह डिजर्ट नहीं होगा, ओके, ऐसे same question number seven क्या बोल रहा है, इसमें क्या रहा है, क्या रहा है, एक हमारे पास क्या है, it is such that x belongs to natural number and two x plus nine equals to zero, यह elements है इसमें, and b की value क्या है, one, two, three, four, यह है, find out whether a and b are disjoint sets or not, इसमें बताओ कि a or b disjoint sets होगे, या पिन नहीं, यह आपको confirm करना है, a and b are disjoint sets, यह disjoint set होगे, तो आप एक element निकालो न, क्या रहा है, यह में क्या element आ रहा है, अगर इसको solve करें, तो अगर आप इसको solve कर रहे हो, two x plus nine equals to zero, four, यहाँ पर two x is equal to कितना जाएगा, minus nine and x यह value हो जाएगी, minus की four point five, और minus की four point five है, यहाँ पर value, और यहाँ पर है यह value, तो माइनस का four point five तो कुछ होता ही नहीं है, natural number में तो natural number, इसमें कोई natural number हो गई नहीं, तो आप कहा सकते हो कि इसमें कोई element नहीं है, कोई element नहीं है, इसका मेंस ही क्या है, यह five है और बी है हमाले पास ही, तो आप इन दोनों का intersection करोगे, अगर आप कर आएगा five, क्यूकि इसलिए क्या होगा, इसमें होगा, येस, question number eight में, question number eight में क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है, कि इन वेन डाइग्राम, आँ, state the region A union, B intersection C, तो आप को ये जो वेन डाइग्राम की इवन कैस में, ये वाला region state करना है, बताओ कौन सा region होगा है, इसमें three circles हैं, A, B, C के लिए, A, B, and A, C, ओके, ये है, A, B, and A, C, अब क्या करना, आप किसको state करना, state करना, A union, B intersection C, और B intersection C है हमारे पास ये, ठीक है, अब इसका union किसके साथ करना, A के साथ, अब अगर हम सका union करेंगे, A के साथ इसका union करेंगे, हमारे कौन सा आएगा हमारे का, देखो, intersection वाला पार्ट ये तो रहेगा, B और C का, और एक अगर हमें union करेंगे तो और इनी करेंगे तो एवाला पार्ट हो जायes हमें सिर्सिंप हमारा क्या हो जाएगा में गोसी में ट्हें पार्ट सैलिये हो गया हमारा इसका क्या हुह गया है है Angels B are two sets. अगर A और B two sets हैं, then A intersection A union B. Then A intersection A union B. Is equals to. ये किसके एक्वल होगा ये बता हो आप. A intersection A union B is equals to. ये किसके एक्वल होगा ये बताना है आपको. तो बता होएं किसके एक्वल होगा A, B ये फिर 5 हैं. अब ये को दिहान से अभी हम इसको बात अगर हम इसी को देखें A intersection B. A union B. A union B क्या होगा? ये A है और ये B. ये पूरा ही क्या होगा हमारा A union B होगा. लेकिन इसी का intersection A के साथ करें. A के साथ अगर इस intersection करें तो सिर्फ हमारे पास कौनजी वैल्य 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 हाई की intersection ये वाली complete है इसका मेंस ये A हाइगा इसमें समझे आप कि इस पूरे में और इस पूरे में क्या common है ये दोने ये दुना सरकल लिगी common ये सरकल किसके लिए है एक ही लिए तो बस A ही हमारा क्या हो जाएगा इसका answer हो जाएगा सिंपन इसमें क्या आइगा answer हमारा ए इसका a option correct है ये mcq है हमारे ऐसे same 10th में बोल राए है कि भी इन बी आ बी आर बी आर डिपाइन है एर भी आपके अब दीफाइन है किस टाइप से है कुछ इस टाइप से हैं कि भई एकस वाई सच देट वाई इस इकल तो एकस टो एकस बिलोंग स्टू आर एंड बी एकस वाई and such that y is equals to minus x and x belongs to r then आपको क्या करना है then बताना कि इसमें से क्या सही है कि a intersection b is equals to a होगा और फिर सेग्ड वाला क्या रहा है इसमें बी वाला मेंस यह यह बी वाला क्या रहा है कि a intersection b is equals to pi होगा या फिर बी वाला क्या रहा है कि a intersection a union b is equals to b होगा इसमें से क्या होगा यह बताना है आपको कि a union b is equals to b होगा इसमें से क्या होगा तो इसमें से होगा हमारा intersection b is equals to pi क्यों होगा लेकिन अब आप इन दोनों सेट को देखो आप कि ए के आया हमारे पास एक elements बनेंगे हमारे कुछ इस तरीके से लेकिन अक्सिस नॉटिपर सुझी रहोना चाहिए यह मेंस तरीके से लेकिन आप कोई भी इसमें अगर हम लेतने हैं देखो one xy value बनेंगे माइनस बन तू लेंगे माइनस तू त्री लेंगे माइनस त्री इस तरीके नंबर्स इसमें आ रहे हैं और रियर मिल रहे है तो कोई भी ऐसा और पेर नहीं है जो हमारा क्या आजाए से माड़े को भी एक वैल्यू आप ऐस में करना था question number 10 योग यस का solution तो बस यह exercise नमारे इसमें यह questions थे आप इनको complete करें फिर्मस में आगे प्रोसीड करेंगे मिलते हैं next lecture में वीडियो इन्प्रमेटिव लगाओ तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना thanks for watching